नमस्कार, आज हम सीखेंगे interpolation method जो कि हमारे RCC या engineering के किसी भी subject में आपको लगाना पड़ सकता है, यह method कहां काम आता है, देखें जहां पर एक आपको कोई बड़ी सी table दे रखी होगी, उस table में यहां कोई x की term कोई y की term होगी, अब आप कोई x की term की 20 पर 23 पर 24 पर 28 पर, ऐ ऐसे कुछ y की हमें values दे रखी होंगी, लेकिन हमें जो निकालनी है y की value वो निकालनी है, जब x बड़ापर होगा, मान लिजे 23 यानि कि जो table के अंदर value दे रखी है, 23 पर निकालना होगी तो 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 directly हम table से उठा लेते value, लेकिन अगर 23.5 यानि जो यहां value नहीं दे रखी ह अगर उसके बीच में से हमें value लेनी पड़ती है, तो वहाँ पर हमें interpolation लगाकर value निकालनी पड़ती है, interpolation में एक बात का ध्यान रखना है कि जिस भी value का हमें चाहिए होता है, जैसे हमें y चाहिए x बराबर 23 पर, यानि x जो 23 है, 23.5 है उस पर हमें y की value चाहिए, तो 23.5 क आएगा, यहाँ पर आएगा, यानि इससे एक छोटा वाला 23 हो हमारे पास होना चाहिए, इससे एक बड़ा वाला 24, 25, 28, 30, 45, कुछ भी हो, यानि ये जो value हमें है, उससे एक छोटी value भी table होने चाहिए, उससे एक बड़ी value भी table होने चाहिए, चाहे कितनी भी बड़ी हो या उसके पास है 23 रुपए, यानि उसके रुपए समय के साथ सा बढ़ रहे हैं, माल लीजे हमें बताने हैं कि X के पास कितने रुपए हैं, बताने हैं, लेकिन कब बताने हैं, हमें बताने हैं जब time हमारा हो रहा होगा 6, यानि जब time 6 बजे होंगे, उस समय हमें बताना है कि X दो घंटे बाद टाइम है किस तरीके से आप लेशते हैं यह एक्जेंपल लिया गया है सिर्फ मान लिजे दो घंटे बाद उसके पास रुपए 5 थे और 8 घंटे बाद उसके पास रुपए हो गए 23 अब हमें बताना है कि जब 6 घंटे हो चुके होंगे उससे हम उसके पास कित हम यह देगे अब इसके बाद जितने भी रुपए हो मुझे भी पता नहीं है कितने रुपए हैं लेकिन वो रुपए पक्का 5 से को जादा होंगे और 23 से कम होंगे तो अब दो एपरोच है मेरी एडिशन में क्या है मैं बेस मानूँगा 5 को यानि बेस मैं मानूँगा इसक कितने कम उसके रुपए बैठेंगे हम फिलाल एपरोच जो लेते हैं मेली वह एडिशन वाली लेते हैं इसी को हम सीखते हैं अप्रेक्शन में कुछ नहीं है उसी हल्का से मानस करना है जितने भी रुपए इसके पास आएंगे 5 से तो जादा ही आएंगे तो एक्स के पास रुपए होंगे वो बराबर होंगे 5 प्लस यह नीचे की जो वैली है उसको में लिखूंगा ब्लू से 5 यानि पास से तो फ्लस में होंगे अब कितने प्लस होंगे वह हम देख लेंगे वो देखने के लिए मुझे सासे पहले यह निकालना होगा इसके रुपए किसे दर से तो इसके तो तो यह जो आया है पूरा यह तो अभी दर आई है इस दर में हमें यह पता लग रहा है कि 23-5, हमारा बचे का लगवा 18, यह बचे का छे, यानि की 3, तो हमें यह पता लग रहा है, कि 3 रुपए उसके बढ़ रहे हैं, per hour, यानि हरी घंटे में 3 रुपए बढ़ रहे हैं तो हमें दर पता लग गई, अब हमें कितने घंटे आगे जा रहे हैं, बेस हमने माना है 5 को, जब 5 को बेस माना है तो हम देखेंगे 5 से कितना आगे हम जा रहे हैं, हम तो 6 बजे की बात कर रहे हैं, बेस किसको माना है, 5 वाले को, यानि हमने बेस माना है, इस वाले को माना है, बेस, जब ये बेस हो गया, अब हमें जाना है टाइम 6 पे, तो हमें total क तो 6 गंट जाना है माइनस दू यानि कितना समय जाना है टोटल चार गंटे और आगे जाना है तो अब इसके अगर हम वैल्यू को सॉल्व कर लेंगे तो आएगा 5 प्लस 3 इंटू 6 इंटू 4 12 और 12 पांच हमारे यह 17 अंसर आएगा इसका मतलब है कि 6 गंटे बाद उसके पास टोटल 17 रूपे होंगे यह है इंट्रपोलेशन मेफट अब इसी की अगर हम फॉरूले की बात करें यह तो रहा है इसका लॉजिक किस तरीके से यह में बना है और बात कर ऐसे ही जो time था इस time की value हो गई t1 इसकी value हो गई t2 t1 2 है x1 5 है और हमें निकालना कितने का है तो हमें निकालना है value x की और कहां पर निकालना है x at t यानि हमें x की value निकालना है t पर अब सीधा देखे formula क्या बन रहा है x at t बराबर है हमने पहले किसकी value लिए जो main हमारी x की value है यानि x1 x1 प्लस फिर हमने यहां दोनों को minus किया x2 minus x1 divided by t2 minus t1 multiplied by अब यहां पर time हमने कौन सा लिया है जितने पर हमें निकालना है x at t तो यहां पर time लिया जाएगा t minus t हमने 6 गंटे लिया था t और minus फिर हमने किया था जो पहला वाला समय था क्योंकि base हमने उसको माना है t1 तो यह total हिसका हो गया formula हमारा interpolation का अब अगर हम subtraction वाले method से करते तो उसमें हम क्या करते अगर subtraction वाले method को देखें तो तो subtraction वाले में हम यही x की value का हम निकालते हैं हम base किसको मानते 23 को तो हम क्या करते 23 और हमें पता रहता है 23 से कुछ तो value कमाएगी तो 23 minus अब minus में कितना कमाएगी पहले हमें निकलना हो वही दर जैसा हमें निकाली 23 minus 5 हमाज बटे 8-6 और 8-2 यह दर आगई वही दर हमें पता लग्यू गुणा में हमारा अपके बार यहां पर हमें ध्यान देना है सिर्फ कि हमारा जो आएगा आपकी बार difference वह इन दोनों का निकालना है यानि हमारा कितना था ती आया 6 और यह कितना है हमारा आठ तो हम यहां पर लिखेंगे 8-6 हमारा टोटल निकाल लेंगे वैल्यू से कितनी आएगी 23 minus यह हमारा पूरा पूरा बन जाएगा 3 और यह हमा इसका बीच में logic आ जाता है तो इस वह से हम नहीं करते हैं आप इसलिए simple simple करें किस तरीके से add होता चलता अब देखिए कई बार table ऐसी होती है जिसमें जहां हम देखते है x की value उसमें y की value घटती जाती है यह कहरो यहां पर देखिए कि time 2 घंटे वे उसके बाद 30 रुपे जबकि 8 घंटे वाद उसके बास रुपे बचे 5 यानि अपकी बारी घट रहा है तो भी हमें कोई नहीं है simple जो हमना formula सीखा था वही लगाना है हमको इसमें हमें बताना है कि add 6 यानि 6 पर कितने रुपे इसके बचेंगे इतना बताना है तो हमें कुछ नहीं वही जैसे हम कर किया 5-23 divided by 8-2 सेम वही लेकर चल रहे हैं जैसा हम लेकर चले इंटू हमें निकालना है 6 गंटे बे माइनस बेस के समाना हमने 2 हंटे को है अब अपने आप माइनस बन जाएगा अपर तो तेहिस जब 5 में से आपका नहीं जाएगा तो यहां बचेगा आपका 18-18 divided by यह बचेगा जिए च्टेगा तो यह हो गया तो यह हो गया तेहिस यह होग्या आपका तीहिस माइनस 3 पुना चार यानि कि चार थी बारा वही हमारा तेजिस में से फिर बारा हमारा मायनस हो जाएगा यह हमारा बचेगा 11 तो टोटल इसका अंसर है गयारा यानि कि इस बार जब 6 घंटे हो चुके होंगे तो उसके पास 11 रुपए बचेंगे यह था पुरा इंटर्पलेशन उम्मीद करते हैं आपको स कर दो हिग Правा हमारा भ झास हैं हुपए ख बच में बारा चार बचेंगे